हेलो वेलकम गाइस, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग वुमेन्स वर्ल्ड कप T20 की बात करेंगे। मैच होने वाला है पर ऑस्ट्रेलिया वुमन और न्यूजीलैंड वुमन के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट हो रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। पिच रिपोर्ट देखते हैं, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं। तो चलिए वीडियो को जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं। अभी आगे बढ़े इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो बहुत कुछ मिस करें, क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हम लोग पूरा कवर कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ डोमेस्टिक लेवल की जैसे कि मलेशिया टी ट्वेंटी चल रही है, दुबई I L T twenty चल रही है, इसके साथ और भी कई सारी टी टेन और टी ट्वेंटी वगैरह चल रही है। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को आपको Subscribe कर लेना है, साथ ही में आप लोग हमारी telegram channel से जुड़ सकते हैं, क्योंकि वहां पर आपको टेलीग्राम पे ही आपको इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और इसके साथ साथ यहाँ फाइनल हमारी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो सारा कुछ आपको इसी telegram channel पर मिलने वाला है। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा और यहाँ पर इससे पहले देखो इन दोनों ही टीम के बीच में ऑलरेडी एक एक मतलब इन दोनों टीम के बीच में नहीं लेकिन दोनों ही टीम की एक एक मैच हो चुकी है। ऑस्ट्रेलिया जो कि खेला था यहाँ पर श्रीलंका के सामने और वहां पर जीत कर आ रहे हैं, उनकी जीत ठीक है रही, लेकिन न्यूजीलैंड की जीत काफी बड़ी रही यहाँ पर। अभी तक का हाईएस्ट स्कोर इनके नाम पर दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट के स्टेडियम के ऊपर इंडिया और न्यूजीलैंड का मुकाबला हुआ था, जहां पर न्यूजीलैंड ने पहले बैटिंग करवाते हुए 160 रन का एक बड़ा टारगेट दिया था इंडिया को और इंडिया मैच हार जाता है और ऑस्ट्रेलिया भी यहाँ पर श्रीलंका के सामने जीत कर आ रहा है। तो दोनों ही टीम की शुरुआत काफी दमदार रही है और उसी के बेसिस पर अभी दोनों ही टीम स्ट्रांग है। तो आज मुकाबला एक कड़ा और एक टक्कर वाला देखने को मिल सकता है। यह मुकाबला मुकाबला यहाँ पर शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में शाम को सात बजकर तीस मिनट पर स्टार्ट होगा, जहां पर ऑलरेडी पिछली चौदह मैचेस की बात की जाए तो आठ बार पहले बैटिंग करते हुए टीम जीती है, छह बार यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर टीम टॉस के पहले बल्लेबाजी करना पसंद कर सकती है। एवरेज यहाँ पर रन अच्छे बनते हैं, अराउंड वन ट्वेंटी से वन थर्टी के आसपास यहाँ पर रन बनेंगे, क्योंकि दोनों ही टीम इक्वली स्ट्रॉन्ग है, दोनों ही टीम की बैटिंग लाइनअप काफी अच्छे है। हो सकता है आज की मैच के दौरान भी आपको वन फोर्टी प्लस या फिफ्टी प्लस देखने को मिल जाए। बाकी विकेट्स की बात की जाए तो यहाँ पर स्पिनर्स का दबदबा रहा है। पिछले पांच मैच के दौरान 62 विकेट्स गिरे, जिसमें से 18 विकेट पेसर्स को मिले, चौवालीस विकेट स्पिनर्स को मिले और दोनों ही टीम के पास कुछ स्ट्रॉन्ग स्पिनर्स भी है, वो भी हम लोग देख सकते हैं। इससे पहले यहाँ पर इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचेस हुई। पहले मैचेस हुई थी यहाँ पर अफ्रीका और इंग्लैंड के वुमेन के सामने, जहां पर अफ्रीका ने एक सौ तैंतीस रन को चेंज किया था और 124 रन किए थे इन्होंने। इसके साथ यहाँ पर बात करते हैं श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया की मैच यहाँ पर इसी ग्राउंड के ऊपर हुई थी, जहाँ पर श्रीलंका पहले बैटिंग करवाते हुए सिर्फ 93 रन करती है और ऑस्ट्रेलिया इनको आसानी से चेंज करती है सिर्फ और सिर्फ 14.2 ओवर्स के अंदर। तो दोनों ही टीम के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो टोटल 47 मैचेस हो गई है दोनों टीम के बीच में, जहां पर 26 मैच ऑस्ट्रेलिया ने जीते, 21 मैच यहाँ पर न्यूजीलैंड ने जीते। चलिए आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले न्यूजीलैंड की बात करते हैं। तो ये कुछ रही थी इनकी प्लेइंग इलेवन। ओपनिंग में यहाँ पर सुजी बैट्स और इनके साथ यहाँ पर प्लीमर दोनों ने ओपनिंग करवाया था। इंपॉर्टेंस की बात की जाए तो देखो बेट्स वेरी इंपॉर्टेंट, काफी अनुभवी है, सत्ताईस रन इन्होंने लास्ट मैच के दौरान भी किए थे, लेकिन प्लीमर काफी बड़ा एडवांटेज दिया लास्ट मैच के दौरान चौंतीस रन करते हुए। इसके पहले भी इनका ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है, चाहो तो ले सकते हैं। बाकी बैट्स की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया के सामने 28 मैच के दौरान करीब 22 के एवरेज से पाँच सौ उनासी रन है, तो डेफिनेटली एक अच्छा एडवांटेज दे सकती है। बाकी प्लीमर की बात की जाए तो चार मैच के दौरान तेईस के एवरेज से नब्बे रन है। इसके साथ एक बार Amelia Kerr very important pick रहेंगे, इवन कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट पिक है। लास्ट मैच के दौरान भी हमारी टीम के कप्तान थी, जहां पर तेरह रन के साथ इन्होंने एक विकेट निकाला। ऑस्ट्रेलिया के सामने पंद्रह मैच के दौरान करीब अठारह के वजह से दो सौ ग्यारह रन के साथ सोलह विकेट भी है। बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर बॉलिंग से भी एडवांटेज देगी। इसके साथ यहाँ पर सोफी डेविन की बात की जाए, लास्ट मैच के दौरान जबरदस्त एडवांटेज दिया और इन्होंने उन्होंने दमखम दिखाया और इन्होंने याद दिलाया कि मैं किस लेवल के प्लेयर हूँ। <laughs> अच्छा लगा इनको देखते हुए। अभी देखो यहाँ पर सोफी डेविन और एलिस पेरी जो ऑस्ट्रेलिया से दोनों साथ में खेलती है आरसीबी वुमेन्स के लिए, तो दोनों के बीच में यहाँ पर थोड़ा सा हेट टू हेट देखने को मिल सकता है। हो सकता है आज की मैच के लिए एलिस को आउट करने के लिए शायद यहाँ पर डेविन से ओवर्स करवाई जाए, लास्ट मैच के दौरान नहीं करवाई थी। ऑस्ट्रेलिया के सामने सत्रह मैच के दौरान सत्रह विकेट है इनकी और इक्कीस की एवरेज से तीन सौ बारह रन भी है, तो डेफिनेटली वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। कप्तान वाइस कैप्टन रिस्क के तौर पर कर सकते हैं। बाकी बात करें हम लोग ब्रॉक हॉलीडे, जो कि आप लोग डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हैं। बाकी Maddy Green wicket keeping section से दिखेंगी, लेकिन आज इनके इनके लिए हमारे पास जगह नहीं है क्योंकि दो विकेट कीपर बल्लेबाज टॉप ऑर्डर में खेलेगी ऑस्ट्रेलिया की। इसके साथ एक बार रोजमेरी मेयर वेरी इंपॉर्टेंट, ये बंदी मुझे लिटरली बहुत ज़्यादा पसंद है। हर मैच के दौरान यहाँ पर विकेट्स निकालेगी, चार विकेट निकाले थे इन्होंने लास्ट मैच के दौरान भी, बहुत ही अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के सामने इनके आंकड़े काफ़ी खराब है, सात मैच के दौरान सिर्फ दो विकेट है, ये भी ध्यान में रखिएगा। जैस केर का रिसेंटली फॉर्म इतना अच्छा नहीं, ऑस्ट्रेलिया के सामने छह मैच के दौरान चार विकेट है, लेकिन आई गेज करके एक प्लेयर है रिसेंटली जो कि ज़्यादातर ओवर्स नहीं करवाती और ओवर्स ज़्यादातर करवाती भी नहीं। ऑस्ट्रेलिया के सामने तीन मैच के दौरान पंद्रह के एवरेज से उनतीस रन है। तहु की बात की जाए तो सत्रह मैच के दौरान अठारह विकेट ऑस्ट्रेलिया के सामने, लास्ट मैच के दौरान इंडिया के सामने तीन विकेट और रिसेंटली फॉर्म देखोगे तो हर मैच के दौरान इन्होंने विकेट निकाली है। फिर यहाँ से ईडन कार्स कार्सन ने भी लास्ट मैच के दौरान दो विकेट निकाली थी, ये भी रिसेंटली अच्छे फॉर्म में है। बाकी फ्रेंच जॉन की बात की जाए तो इन्होंने भी एक विकेट निकाली थी। लास्ट मैच के दौरान ओवरऑल लगभग हर मैच हर गेंदबाज ने विकेट निकाला था। बाकी देखो बेंच में से कोई खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड स्टार्ट आपको telegram channel पर ही दिए जाते हैं, तो telegram channel से जुड़ी रहेगा। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया।
वुमन की। तो ये कुछ रहेगी प्लेइंग इलेवन, जहाँ पर ओपनिंग में आपको दो दमखम और जो दमदार प्लेयर दिखेगी, एलिस एली और बेथ मुनी, दोनों के दोनों इंपॉर्टेंस हैं। इवन बेथ मुनी एक ऐसी प्लेयर है कि जिनको आप लोग कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं, ये आपको मतलब एडवांटेज देगी ही देगी। न्यूजीलैंड के सामने 20 मैच के दौरान 18 के एवरेज से 309 रन है, वो तो इनसे मतलब वो करवाती नहीं, विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगी। एलिस हेली भी इंपॉर्टेंस रहेंगी। एलिस हेली जो कि रिसेंटली इतने अच्छे फॉर्म में है, लेकिन न्यूजीलैंड के सामने 27 मैच के दौरान 23 की एवरेज से बहुत ही तगड़ा एडवांटेज इन्होंने 600 से ज़्यादा रन है। इसके साथ यहाँ से बात करते हैं एलिस पेरी, लास्ट मैच के दौरान 17 रन किए, ओवर्स नहीं करवाई, और ओवरऑल 30 मैच के दौरान 20 विकेट है न्यूजीलैंड के सामने, 29 की एवरेज से दो सौ तिरसठ रन है। तो सोफी डेविन और यहाँ पर एलिस पेरी, ये दोनों जो प्लेयर है ना, ये दोनों में से कोई भी आपको आज ओवर्स करवाता हुआ नजर आ सकते हैं, क्योंकि दोनों के आपस में रिकॉर्ड काफ़ी तगड़े हैं। ऑस्ट्रेलिया के सामने सोफी डेविन के और न्यूजीलैंड के सामने एलिस पेरी के, तो दोनों के बॉलिंग से आंकड़े जबरदस्त हैं। तो शायद हो सकता है आज की मैच के दौरान दोनों में से कोई भी आपको ओवर्स करवाते हुए नजर आ सकती है। फिर बात करते हैं एशले गार्डनर, जो कि कप्तान वाइस कैप्टनशिप की बेस्ट पिक है, लास्ट मैच के दौरान भी हमारी टीम के कप्तान थी, आगे भी रह सकती है। इसके साथ ही ताहिला मेगरा, एक्सेप्टेशन तो थी हमारी के टॉप ऑर्डर में खेलेगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। वैसे लास्ट मैच के दौरान टॉप ऑर्डर में आई थी यहाँ पर वारेहम, जो कि इससे पहले वार्म अप मैच के दौरान भी टॉप ऑर्डर में आई थी। हालांकि इस मैच के दौरान आएगी नहीं आएगी कंफर्म नहीं है, हालांकि नहीं आनी चाहिए वैसे तो, लेकिन कोई बात नहीं, शायद अगर आएगी, क्योंकि इनका top order I think fix है और यही टॉप ऑर्डर में से खेलनी चाहिए। वैसे ये चीज़ मैंने लास्ट वीडियो में बताई थी, लेकिन फिर भी ये वन डाउन में खेलने के लिए आ गई थी। मेघरा लास्ट मैच के दौरान 4 रन किए, ओवर्स करवाई नहीं, इसमें अभी के लिए होल्ड पर रख सकते हैं। पिच फील्ड की बात की जाए तो ये ओके ओके लेंगे। सथरलैंड की बात की जाए तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि ये यहाँ पर ओवर्स करवा सकती है। न्यूजीलैंड के सामने 2 मैच के दौरान 4 विकेट हैं। इसके साथ यहाँ पर Georgia Wareham very important pick, last match के दौरान टॉप ऑर्डर में खेलने के लिए भी आई थी। न्यूजीलैंड के सामने 5 मैच के दौरान 17 विकेट और 20 के वजह से पर 81 रन है। डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छी पिक बन सकती है। Molineux very important pick, CVC suggestable कर सकते हैं, इवन स्मॉल लीग में इवन ग्रैंड लीग में। मेगन स्कट जो कि दे तो उसमें गेंदबाजी करेंगी, तो एक इंपॉर्टेंट बात बन सकती है। बाकी यहाँ पर डी ब्राउन की बात की जाए तो ये आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक बनेगी। 4 मैच के दौरान 3 विकेट है न्यूजीलैंड के सामने। बाकी देखो बेंच में से कोई खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और स्टैट्स मिलेंगे आपको telegram channel पर, तो telegram channel से नहीं जुड़े अभी तक तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस लिंक से ज्वाइन करना है। अभी के लिए हम लोग क्या करेंगे, हमारी डेमो फैंटेसी टीम देखेंगे कि कौन से प्लेयर को हम लोग लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से दो प्लेयर को लेंगे, एलिस एली और बेथ मुनी। अभी देखो आप लोग चाहो तो एलिस एली को ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि इनका रिसेंटली फॉर्म इतना अच्छा नहीं है, तो ज़्यादातर पब्लिक इनको ड्रॉप करेगी, तो हेड टू हेड में शायद एलिस एली सबकी टीम में ना हो। लेकिन आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है कि अगर इनका दिन रहा तो I think सबसे ज़्यादा रन इन्हीं के हो सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से Ellyse Perry, Suzie Bates very important pick, Tahlia McGrath जो कि नीचे खेलती है थोड़ी, बाकी प्लीमर को ले सकते हैं, लास्ट मैच के दौरान काफी पॉजिटिव वे में खेलती थी। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर Amelia Kerr, Ashleigh Gardner, Sophie Devine, Georgia Wareham को लिया है, यहाँ पर आप लोग सथरलैंड को ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात की जाए तो तहु मेगन स्कट और मोलिनेक्स तीन प्लेयर हमारी टीम के अंदर रहेंगे, यहाँ पर आप लोग रोजमेरी मेयर को ले सकते हैं।
अभी देखो यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन क्या है कि यहाँ पर वारेहाम या मेयर, इन दोनों में से किसी एक को लेना है। मेयर का जो कि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के सामने परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं, लेकिन लास्ट मैच की इनकी शुरुआत काफ़ी तगड़ी रही थी, तो यही चीज़ है। बाकी कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए मेरे लिए यहाँ पर अमेला केर कप्तान और वाइस कैप्टन गार्डनर रहेगी। आप लोग चाहो तो सोफी डेविन को कर सकते हैं, आप लोग चाहो तो यहाँ पर बेथ मुनी को कर सकते हैं, आप लोग चाहो तो यहाँ पर ग्रांड लीग में यहाँ पर हेली को कर सकते हैं अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करवाए तो। बाकी देखो टीम कुछ इस तरह से ही रहने वाली। इसमें हालांकि लाइनअप के बाद जो भी आखिरी अपडेट या आखिरी हमारी स्मॉल लीग की या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो मिलेगी आपको telegram channel पर। telegram channel से अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को Subscribe कर सकते हो ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिले और इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिले अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।